नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS, मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। तो इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। जी हां, आपको बता दें कि Maharashtra के मंत्री Nawab Malik को ED ने गिरफ्तार किया है। ED ने पूछताछ के बाद Nawab Malik को गिरफ्तार किया है। बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय यानी ED ने मुंबई अंडरवर्ल्ड की गतिविधियों से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में Maharashtra के मंत्री Nawab Malik को गिरफ्तार किया है। एनसीपी नेता Nawab Malik से ED ने सुबह से पूछताछ शुरू की, इसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। आपको बता दें कि Nawab Malik पिछले कुछ महीनों से चर्चा में है। उन्होंने एंटी उन्होंने एंटी ड्रग्स एजेंसी एनसीबी के पूर्व निदेशक समीर वानखेड़े के खिलाफ निजी और सेवा से जुड़े आरोप लगाए थे।